दोस्तों, लेटरिन करने गया आदमी, लेटरिन के साथ में उसको जो है मवाद आ जाता है, पस निकल जाता है। तो इसका क्या कारण हो सकता है, क्या किया जाए, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में, तो देखते रहिए। उससे पहले रिक्वेस्ट है, gyanear the medical channel को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और सपोर्ट करें। तो शुरू करते हैं दोस्तों। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं pus in stool. तो देखो भाई, नॉर्मली आदमी को कब्ज वगैरह कॉन्स्टिपेशन होना एक आम बात है, ठीक है। इंडाइजेशन होना, ब्लड वगैरह आना तो एक कॉमन ही हो चला है आजकल, क्योंकि इतना ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन, पाइल्स, फिशर की समस्या आती है। लेकिन पस का फॉर्मेशन का समझ में नहीं आता कि क्या है। तो देखो, पहले समझो आप म्यूकस के बारे में कि म्यूकस होता है एक चिपचिपा पदार्थ, ठीक है। ये म्यूकस की कुछ ग्लैंड्स होती हैं आपकी बॉडी में, हर जगह पे है म्यूकस की कुछ ग्लैंड, जीआई ट्रैक्ट में यहाँ से लेकर नीचे तक म्यूकस ग्लैंड होती हैं जो कि म्यूकस सीक्रेट करती हैं, एक चिपचिपा पदार्थ। और ये नेचुरल है, ठीक है, हर व्यक्ति के साथ होता है और मुंह में भी है, ठीक है, जैसा लार निकलता है उसी तरह से आपके इंटेस्टाइन में भी निकलता है म्यूकस, कुछ रेक्टम में भी निकलता है। रेक्टम जो सबसे निचला हिस्सा होता है आंत का, ठीक है, जहाँ पे मल इकट्ठा होता है, तो रेक्टम जो होता है वहाँ पे भी कुछ म्यूकस ग्लैंड्स होते हैं जो कि म्यूकस निकालते हैं। तो ये जो म्यूकस निकल रहा है इंटेस्टाइन्स में और रेक्टम में, ये बेसिकली क्या करता है, आपको लुब्रिकेशन की तरह वर्क करता है आपके जीआई ट्रैक्ट में। लुब्रिकेशन मतलब कि चिकनाई और मॉइस्चरनेस बना के रखता है, नम बना के रखता है स्किन को। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हर व्यक्ति के साथ होता है। लेकिन कुछ लोगों में क्या होता है, ये जो म्यूकस है कई जगह पे इकट्ठा हो जाता है, बहुत सारा इकट्ठा हो जाता है रेक्टम में, और फिर रेक्टम में इकट्ठा होता रहता है, फिर इरिटेशन, इन्फ्लामेशन, ये सब होता है। इस कंडीशन को बोलते हैं क्या, प्रोक्टाइटिस। इसमें क्या होता है कि बेसिकली म्यूकस बाहर निकलता है। जब आदमी लेटरिन जाता है तो मल के साथ म्यूकस बाहर निकलता है, कुछ चिपचिपा सा पदार्थ। तो आदमी उसमें भी सोचता है कि ये क्या चीज़ है, तो उसमें आपको घबराना नहीं। कई बार कभी कभी ऐसा हो जाता है कि पूरा म्यूकस इकट्ठा होकर रेक्टम में आ जाता है और वो निकल जाता है। अब बात आती है कि भाई पस का फॉर्मेशन क्यों होगा। तो देखो, पस जो है एक प्रकार से कई बार यही म्यूकस, अगर किसी तरह का कोई इन्फेक्शन होगा आंतों में, स्टमक में या आपके रेक्टम में, एनस एरिया में, किसी भी तरह का कोई इन्फेक्शन होगा, जाहिर सी बात है वहाँ पे बैक्टीरियल ग्रोथ होगी, तो कुछ पस सेल्स मिलके इस म्यूकस के साथ बाहर आती हैं, तो लगता है मवाद आ गया बहुत सारा। तो एक तो यही कारण होता है। उसके अलावा अगर आपको ऐसा लग रहा है कि भाई पस ज़्यादा आता रहता है चौबीस घंटे, तो उसमें आपको एनस के आसपास देखना होगा कोई घाव वगैरह तो नहीं, वो पक तो नहीं रहा, वो एक दूसरा कारण हो सकता है। वो एक लोकल एरिया में कोई इंजरी, कोई ऊन हो सकता है जो कि वहाँ पे पस बन गया है, पस फॉर्मेशन हो रहा है। बट 90% केसेस में देखा गया है कि जो म्यूकस इकट्ठा होता है, प्रोक्टाइटिस की प्रॉब्लम जो होती है, उसी वही कई बार पस फॉर्मेशन डेवलप हो जाता है।
तो ये कारण क्या हो सकते हैं इसको समझ लेते हैं। देखो कारण इसका नॉर्मली है कि भाई कॉन्स्टिपेशन, इंडाइजेशन, मतलब कि अपच, कब्ज, ये सब हो सकता है। अगर आप इसका सही समय पर इलाज नहीं कराएंगे तो ये किसी को भी हो सकता है, ठीक है। तो मवाद आना कोई बड़ी बात नहीं है। बात करें इलाज में क्या दिया जाएगा, तो इलाज में बिल्कुल नॉर्मल सा इलाज चलता है जो आपका पाइल्स का चलता है, वही lignocaine jelly, lactulose syrup, PPI, कुछ ड्रग्स, एंटासिड्स, कुछ इसमें बस ये कि कुछ एंटीबैक्टीरियल ड्रग्स को ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। कुछ एंटीबायोटिक्स को जोड़ा जाएगा और कुछ जो है एनसेड ड्रग्स वगैरह दिए जा सकते हैं। तो यही होता है क्या pus in stool का कारण और इलाज। आई होप आपको आपका आंसर मिल गया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और आपको मिलेंगे वीडियो को नोटिफिकेशन, ठीक है। तो आप देख रहे थे gyanear द मेडिकल चैनल, मैं हूं शिवम। तो मैं मिलता हूं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।